कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर यह सवाल उठाया कि गणपति जी को हाथी का सिर क्यों लगाया गया और उनकी इस बात पे कई लोगों ने ठहाका भी लगाया। तो मैं आज आपको उस बात का जवाब देने जा रहा हूं और मेरा आपसे यह अनुरोध है कि आप मेरे इस जवाब को उन तक भी पहुंचा देना। और मैं यह जो जवाब देने जा रहा हूं ना, यह जवाब तार्किकता की कसौटी पर खरा उतरने के बाद ही आपको बता रहा हूं। और मैं आपको दोनों कारण बताऊंगा, तार्किक भी और पौराणिक भी। तो अब जरा आप सुनिए। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि आपकी पहचान कैसे होती है। आप कहीं भी जाते हैं तो लोग बाग आपको कैसे पहचानते हैं? सीधी सी बात है, आपके चेहरे से। आप किसी और का चेहरा लगा के चले जाओ, लोग बाग आपको पहचान नहीं पाएंगे। चलिए आपका चेहरा काट देते हैं, हटा देते हैं और आपके किसी फ्रेंड का चेहरा वहां पे लगा देते हैं। अब आप कहीं भी जाओगे तो क्या लोग बाग आपको पहचान पाएंगे? क्या यह उनके लिए संभव होगा कि वो आपको पहचान लें? नहीं पहचान पाएंगे, या फिर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में हो जाएंगे। तो इसी वजह से भगवान को अगर किसी दूसरे देवता का या किसी मानव का चेहरा लगा दिया जाता तो भगवान की तो आइडेंटिटी ही खत्म हो जाती ना। जिसका चेहरा लगाया जाता उन्हीं के नाम से उनको संबोधित किया जाता। जैसे रमेश को सुरेश का चेहरा लगा दें, फिर रमेश कहीं भी चला जाए, लोग बाग तो उसे सुरेश ही समझेंगे और सुरेश नाम से ही बुलाएंगे। तो इस वजह से उनको किसी देवता का या किसी दूसरे मानव का चेहरा नहीं लगाया गया। और यह बात पूर्णतया तार्किक है, जरा आप सोचिए। अगर लगा दिया जाता तो भगवान की आइडेंटिटी खत्म हो जाती, लोग बाग पहचान ही नहीं पाते। सीधी बात है, इसको ज़्यादा दिमाग में लोड देने की जरूरत ही नहीं है, बहुत सीधी बात है। और दूसरी बात, अभी बहुत सी चीज़ें पॉसिबल हो गई है, हार्ट ट्रांसप्लांट भी होते हैं और आने वाले टाइम में फेस ट्रांसफॉर्म भी होने लग जाएंगे। लेकिन अगर हम किसी देव्य तत्व की बात करें, इंसान को इंसान का चेहरा आने वाले टाइम में लगाया जा सकता है या हो सकता है, अभी नहीं लगाया जा सकता है, विज्ञान तरक्की कर ले और लगा सके। लेकिन दिव्य बात कहां होगी? ऐसा काम जो देवता कर सके, तो वो तो यही काम कर सकते हैं कि इंसान को किसी जानवर का चेहरा लगाएं, क्योंकि इंसान को इंसान का चेहरा लगाने में कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इंसान को अगर जानवर का चेहरा लगाएं तो ये तो बहुत बड़ी बात है। तो दूसरी बात यह हो गई कि कुछ बात देवताओं की थी तो उसमें देव्य चीज होनी जरूरी थी, तो इस वजह से ऐसा किया गया। और तीसरी बात जो भी एकदम सटीक उतरती है वो आप सुनिए।
आप अपने आसपास देखिए, सारे प्राणी जगत में देखिए, सारे जंतुओं को देखिए, आपको कोई ऐसा जानवर मिलता है क्या जिसके पास में खाने पीने के लिए कोई विशेष ऑर्गन है या बॉडी का कुछ विशेष पार्ट है जो उनको खाने पीने में हेल्प करता हो या खाने पीने में सहायक हो? ये मैं आपको क्यों पूछ रहा हूँ? क्योंकि गणपति जी को खाने पीने का बहुत शौक था, सबको पता है, उनको खाना खाना पसंद था, वह बड़े मज़े से खाते थे। तो उनके लिए एक ऐसा प्राणी चुना गया जिसके पास में खाने पीने के लिए एक विशेष पार्ट है और वह है हाथी, और उसके पास में है सूंड। किसी और एनिमल के पास में खाने पीने के लिए ऐसा कोई विशेष पार्ट नहीं है, केवल हाथी के पास ही है। तो उनके लिए एक ऐसा प्राणी चुना गया जो उनके लिए खाने पीने की जो उनका जो शौक है उसको बरकरार रख पाए, तो इसीलिए हाथी का चुनाव किया गया और उनको एक ऐसा चेहरा दिया गया जो उनकी हॉबी के अनुरूप हो, उनकी प्रकृति के अनुरूप हो। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि हाथी को ही क्यों चुना गया और दूसरा कि किसी दूसरे इंसान को या किसी दूसरे देवता को क्यों नहीं चुना गया। अब तो क्लियर हो चुका होगा। अब हम बात को यहीं खत्म नहीं करेंगे, एक पौराणिक कथा भी बताऊंगा। पौराणिक कथा यह है कि दुर्वासा ऋषि ने भगवान इंद्र को एक पुष्प परिजात भेंट किया और कहा कि जिसके भी सर पर आप यह पुष्प रख देंगे पूरा मानव जाति उसकी पूजा पाठ करेगी, उनका बहुत ज़्यादा आदर करेगी, उनको सम्मान देगी। तो इंद्रदेव ने गलती से वह पुष्प एक हाथी के सर पर रख दिया और हाथी मद में चूर हो गया और इधर-उधर जाके बहुत ज़्यादा नुकसान करने लगा। तो उसको दंड देना बनता था। इसी वजह से दुर्वासा ऋषि क्या मान भी रखना था, इस वजह से वह सिर काटकर गणेश जी के सर की जगह लगाया गया। उस सर का मान भी रह गया, दुर्वासा ऋषि का मान भी रह गया और गणेश जी की भी वाह वाह हो गई। तो उम्मीद करता हूं आपको हमारी बातें समझ में आई होगी और आप हमारी बात को वहां तक पहुंचा देंगे जहां तक ये पहुंच जानी चाहिए। तो एक बार प्यार से बोलिए ओम गण गणपते नमः। मैं आगे भी इसी तरह के वीडियो लेकर आता रहूंगा। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और हमारे साथ इसी तरह से बने रहें। नमस्कार।